हलो दोस्तो मेरा नाम है आरियन और आज हम सब देखेंगे बॉलिवुड हिरोईज को वो भी बीना मेकप के की वो कैसी दिखती हैं तो चलिए शुरू करते हैं अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे वीडियो की नौटिफिक्शन को सबसे पहले मिले तो चलिए लिश्ट में नमर दस पे बात करते हैं अमिसा पटेल की आप देख सकते हैं कि कैसे अमिसा पटेल के आखों के नीचे डार्क सरकल क्लियर नजर आ रहा है और उनका फेस भी पर डल लग रहा है मगर वो बिना मेकप के आप अच्छे से देख सकते हैं कि कैसी थोरी सावली और नुगा फेस भी थोरा डल दिखता है तो चलिए इसी के साथ अब लिश्ट में नमर आठ पे देखते हैं जैकलीन फरनेंडिस को अब फोटो में क्लिएर देख सकते हैं कि जैकलीन फरनेंडिस के आखों के नीचे काफी बरा डार्ट सरकल दिख रहा है जो कि रियल है और वो फोटो में मेकप लगा के जितनी गोडी दिखती है रियल में उतनी गोडी है नहीं तो चलिए इसी के साथ अब लिष्ट में नमर साथ पे देखते हैं के ट्रीना कैफ को वो बॉलीबूट की कुछ ऐसी हिरोईंस में सामिल है जिनके पास नेचरल ब्यूटी है वो मेकप की रही है या बिना मेकप की सुन्दर हमेसे लगती है उनका नेचरल ब्यूटी है और इसमें कोई डिनाई नहीं कर सकता है उनका बिना मेकप के फोटो काफी अच्छा दिखता है इसी के साथ अब लिष्ट में नमर सिक्स पे हम सब देखेंगे विपासा वासु को विपासा वासु फोटो में जितनी सुन्दर दिखती है रियल में उनकी सुन्दर है नहीं उनका फेस उतना गोड़ा नहीं है जितना गोड़ा दिखता है मगर फिर भी उनका फेस कटिंग काफी सही है अब लिष्ट में नमर पाँच पे देखेंगे दिपिका पद्दुको को दिपिका देखने में काफी गोडी लगती है मगर उनका डियल फेस उतना गोड़ा है नहीं है आप देख सकते हैं फोटो में की वो थोड़ी सावली है और उनके फेस के नीचे थोड़ डार सरकल भी है इसी के साथ लिश्ट में नमबर चार पे हम सब देखेंगे विद्या बालन को विद्या बालन मेकप की हो या बिना मेकप की दोनों में काफी सुन्दर लगती है उनका डियल फेस और रिल फेस में कोई अंतर नहीं है अब देख सकते हैं फोटो में वक्ति इतनी सिंपल और सुन्दर लग रही है इसी के साथ अब लिश्ट में नमबर तीन पे हम हम सब देखेंगे एसवरिया राय बचन की एसवरिया मेकप की हो या बिना मेकप की दोनों ही वक्त काफी सुन्दर दिखती है उनका फेस कटिंग भी काफी सही है उनको एक बार मुस्ट उनिवर्स का खिताब से भी नवाजा जा चुका है इसी के साथ लिश्ट में नमबर वन पर बात करते हैं करिना कपूर खान की वैसे तो यह काफी गोडी है मगर आप फोटो में क्लियर देख सकते हैं इनकी आखों के नीचे डार्ट स्पोट्स फेस पेज जुरिया और इनका एज भी जेस्टिफाई हो रहा है इनका एज 45 प्लस है तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल नौलेज हिंदुस्तान को सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए जूड़े रहें मैं वीडियो रेगलर अप्लोट करता हूं वर वाचिंग मैं वीडियो थैंक यू